Hi everyone, welcome back to Shine Great Classes. First of all good morning to everyone. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे, रेगुलर बेसिस पे पढ़ाई कर रहे होंगे। आज यहाँ पर हम मैथ का मॉडल पेपर देखेंगे, ठीक है। ये हमारा सेट वन रहेगा, ये पहला सेट है। हम इस तरह और भी सेट करेंगे जब तक आपके एग्जाम नहीं होते हैं, ठीक है। आप शालिनी डीएलएड क्लास साथ बने हुए लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। कोई भी डाउट हो कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। जैसे आपका पेपर आता है वैसे ही फॉर्मेट मैंने सेम तय किया हुआ है। पच्चीस नंबर का आपका पेपर होता है, ठीक है। बारह नंबर आपके पासिंग होते हैं, एक घंटे का टाइम इंटरवल होता है। ये सारी बात आपको एग्जैक्ट पता होनी चाहिए और पता भी है। अगर अच्छा लगता है वीडियो हेल्पफुल है, समझ में आता है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए। जाते जाते एक कमेंट मेरे लिए ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ, देखते हैं क्या लिया है मैंने क्वेश्चंस। देखिए सबसे पहले जो आपका बहुविकल्पी प्रश्न आता है उसमें है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ठीक। अब एक एक क्वेश्चंस देखेंगे और आंसर भी करते चलेंगे। बताइए यहाँ पे है निम्नलिखित में से नौ का अपवर्त है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया गया है। आपसे क्या पूछ रहा है, नौ का अपवर्त। मैंने अपवर्त, अपवर्तक, समापवर्तक, समापवर्त, मैंने सब कुछ अच्छे से एकदम पहले पढ़ाया है, फिर आपको एक्सरसाइज भी करवाई है। जिन्होंने नहीं देखा है प्लेलिस्ट, मैथ की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। चारों ऑप्शन दिया गया है, एक, नौ, ग्यारह, तेरह, नौ, आठ, सत्ताईस, छत्तीस, तीन, छः, नौ, बारह। नौ का आपसे अपवर्त पूछ रहा है, तो बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। आप सभी को जानकारी है और पता भी है, अपवर्त के बारे में आपसे पूछ रहा है तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको नौ का टेबल पढ़ना है। नौ की क्या करना है, नौ का पहाड़ा पढ़ना है। तो नौ का नौ, नौ दूनी अठारह, नौ दो सत्ताईस, नौ दो छत्तीस, ये ऑप्शन आपका करेक्ट है। बी ऑप्शन करेक्ट है। ये क्या है, ये जो आपके सेट ऑफ नंबर्स दिए ये नौ के अपवर्त हैं। एम आई राइट? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपके आपको ये जो नौ का दिया है, नौ का, बारह का, तीन का, सोलह का, अठारह का, इस तरह किसी का भी अपवर्त पूछेगा तो आप कर ले जाएंगे, ठीक है। आगे चले नेक्स्ट देखिए, तीस और चालीस के बीच में अभाज्य संख्याएं। यहाँ पे आपसे कह रहा है कि तीस और चालीस के बीच में अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं यानी कि प्राइम नंबर, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि तीस और चालीस के बीच में कौन सा प्राइम नंबर आता है। इकतीस और तैंतीस आएगा, इकतीस और सैंतीस आएगा, तैंतीस और सैंतीस आएगा और इकतीस और उनतालीस आएगा। बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। Which option is best for this question, किसको आप चूज करेंगे, फटाफट बताइए राइट आंसर क्या होगा। इसका आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि आपको पता है, बस आपको ध्यान क्या रखना है कि ये तीस से चालीस इस तरह के कई सेट आपको पूछे जाएंगे, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, इस बात को आपको ध्यान रखना। आज मैंने जो क्वेश्चंस लिए हैं ये प्रीवियस ईयर के मिला के, हर एक जो आपका पंद्रह सोलह है सब कुछ मिला के अठारह उन्नीस सबको मिला के मैंने ये सेट तैयार किया ताकि आपको हर जगह से तैयार हो जाए, करेक्ट है।
अब इस तरह के आपको बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए, मल्टीपल टाइम पूछे गए। ये क्वेश्चंस मैं इसलिए करवा रही हूँ कि ताकि आपका जो एक नंबर पाँच नंबर का क्वेश्चन आपका बहुविकल्पी कम से कम ये बिल्कुल भी गलत ना हो, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे फिर पूछा है तीसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने स्क्रीन पर यहाँ पर दिया हुआ है कि पंद्रह परसेंट को भिन्न में चेंज करना है। सिंपल सी बात क्या पूछ रहा है कि आपको प्रतिशत पे दिया और फ्रैक्शन में आपको चेंज करना है। ये बात मैंने आपको बहुत पहले ही क्लियर करके बताया था कि जब कभी भी आपको प्रतिशत में दिया हो, भिन्न में बदलने को कह रहा हो, हमेशा आपको जो संख्या प्रतिशत में दी हुई है उसमें आपको 100 से भाग करना है। क्या करना है? 100 से भाग करना। इस बात को गांठ बांधकर दिमाग में बैठा लीजिए, इस तरह के प्रश्न आएंगे। अगर बहुविकल्पी में आता है या लघुत्तरीय, ये सब फ्री के नंबर होते हैं जो फ्री में दिला देते हैं, ये किसी का गलत नहीं होना चाहिए। तो सिंपल है, आप 15 में 100 से भाग करेंगे तो यहाँ पे आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? ए ऑप्शन करेक्ट होगा। तीन बटा बीस आएगा, पाँच तिहाई पंद्रह, बीस बार में सौ पाँच से कट जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़े, नो डाउट। नेक्स्ट, पाँच से विभाज्य होने वाली संख्या, पाँच से विभाज्य होने वाली संख्या, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिया है, कौन सा करेक्ट होगा ये आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन आप कैसे करेंगे, बहुत आसान है। आप सभी संख्याओं में पाँच से भाग दे दीजिए, तब भी आपको पता चल जाएगा कि कौन सी होगी। या तो आप पाँच का जो डिविजिबिलिटी का रूल है वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, तब भी आपको करेक्ट आंसर मिल जाएगा। मैं इसको नहीं करवा रही हूँ क्योंकि मैं नहीं समझती हूँ कि ये आपको मुझे करवाना चाहिए। लिया इसलिए है क्योंकि प्रीवियस ईयर में आया हुआ था। इस तरह पाँच का आया है तो आपको फंसता कौन है, बच्चे नौ का भूलते हैं, बारह का भूलते हैं, ग्यारह का भूलते हैं, सात का भूलते हैं। डिविजिबिलिटी रूल मैंने पढ़ाया है, आप जाके देख सकते हैं, ये क्वेश्चंस वही आएंगे। आपको अच्छे टॉपिक्स में भी जो क्वेश्चंस आते हैं, जो उस अच्छे टॉपिक में भी टफ टाइप का होता है वही पूछा जाता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, मैथ बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चलें, अब यहाँ पे बात है फिफ्थ की, बृहत कोण का मान। बृहत कोण को इंग्लिश में रिफ्लेक्स एंगल बोलते हैं। यहाँ पे 135, 305, 88 और 180, यहाँ पे डिग्री के बाद मान दिए हुए हैं। आपको बताना है कि रिफ्लेक्स एंगल का मान क्या होता है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा मैं जान सकती हूँ, आप सभी बताइए राइट आंसर क्या होगा।
आप सभी को पता है यहाँ पे करेक्ट आंसर 305 है, क्योंकि रिफ्लेक्स एंगल का जो बृहद कोण का मान होता है उसकी वैल्यू होती है कि वो 180 से तो ज़्यादा हो, 180 से वो ज़्यादा हो, लेकिन क्या 360 से कम हो, ठीक है। तो यहाँ पे यही एक ऐसी डिग्री बताई गई है जो 180 से ज़्यादा भी है और 360 से कम भी है, करेक्ट। यहाँ पे आपके बहुविकल्पी प्रश्न पाँच नंबर के ख़त्म हुए। अब आगे बढ़े, अब हम यहाँ पे अति लघुत्तरीय देखेंगे जिनकी संख्या छः से ग्यारह है। एक नंबर का ये भी प्रश्न है, ठीक है, बहुत सिंपली सा है। देखिए प्रीवियस ईयर से आया हुआ है। राकेश ने 65% अंक वार्षिक परीक्षा में प्राप्त किए। राकेश एक लड़का है जो पैंसठ परसेंट अंक एक ईयरली एग्जाम में लेकर पास हुआ। यदि पूर्णांक 500 का रहा था, उसका जो टोटल पूर्णांक था वो 500 का था, तो राकेश को कितने नंबर मिले? आपको क्या पता है कि उसको पैंसठ परसेंट मिला है, उसका पैंसठ परसेंट बना है हाई स्कूल या इंटर में। तो ये आपका इसका जो है ये इंटर में मान लीजिए पाँच सौ पैंसठ परसेंट बना है, ठीक है। लेकिन आपको पूछ रहा है कि उसको कितने अंक मिले, अंकों में आपसे पूछ रहा है, तो कैसे करेंगे? इसके प्रतिशत का फॉर्मूला लगाएंगे। एक बात ध्यान रखिए, प्रतिशत से प्रश्न आता है और ये नंबर वाले ज़्यादा पूछे जाते हैं, पॉपुलेशन वाला भी पूछा जाता है। एक प्रश्न आपको एज वाला भी आता है, मैं करवा दूंगी कि इतने की आयु इतनी है तो इसकी ये होगी, वगैरह वगैरह टाइप से। सैलरी से भी क्वेश्चन आते हैं कि इतनी सैलरी है, इतना बचत करता है, इतना खर्चा करता है, तो तमाम चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। अब फिलहाल अभी क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए कुल प्राप्त कितना था, पैंसठ परसेंट, पूर्णांक कितना था पाँच सौ का, तो पाँच सौ की पाँच सौ का पैंसठ परसेंट, पाँच सौ का पैंसठ परसेंट कैसे निकालेंगे? पाँच सौ गुणे पैंसठ बटा सौ, double zero double zero cancel हो जाएगा। इन दोनों को पैंसठ में आप पाँच से गुणा कर देंगे, तीन सौ पच्चीस नंबर आएगा। तो तीन सौ पच्चीस बटे पाँच सौ, तो ये बराबर कितने हो रहा है, सिक्सटी फाइव परसेंट के। क्लियर है? आप बच्चे को, राकेश को तीन सौ पच्चीस नंबर मिले हैं, कितने में से, पाँच सौ में से। आगे चले, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे सातवां प्रश्न आप सभी के सामने स्क्रीन पर दिया गया है। काफ़ी बढ़िया प्रश्न है, ध्यान से देखिए। कोई भी दिक्कत तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन करके मिलेगा। देखिए क्या दिया है, ब्रैकेट में x plus five का होल स्क्वायर का मान आपको बताना है। ध्यान रखिएगा, बहुत बढ़िया प्रश्न है, इस तरह के कई सारे प्रश्न आ सकते हैं। फिलहाल आपको यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा है वो फॉर्मूले पे बेस्ड पूछा हुआ है। क्या ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. अब आपको यहाँ पे ए प्लस बी का होल क्यूब, ऐसे कई सारे पूछ सकते हैं, ध्यान रखिएगा, इस तरह के प्रश्न को भी लगा लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे बहुत सिंपली सा है कि जब यहाँ पे आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर के सेट पर दे दिया है तो x मतलब a है और फाइव मतलब b है, तो यहाँ पे A square x square B square five का स्क्वायर टू टू, ए का मतलब x था तो गुणे x, b का मतलब फाइव था तो फाइव, ठीक है। यहाँ पे आपका यहाँ पे क्या बन गया, x square plus five square plus two into x into five. अब आप इसको क्या कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिख देंगे, ये फाइव का स्क्वायर पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आएगा, और ये दो है ये पाँच है, गुणा करेंगे दस हो जाएगा, तो ये दस एक्स हो गया। अब आप इसको सही तरीके से लिख दीजिए, वेरिएबल एक साइड कर दीजिए, तो देखिए यहाँ पे x square plus ten x plus twenty five क्या आया, ये इसका करेक्ट आंसर निकल कर आ गया। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मैं ऐसा उम्मीद आपसे कर सकती हूँ। इस तरह के कई फॉर्मूले के बेस पे आपको क्वेश्चंस लगाने होंगे। चलूँ आगे, नेक्स्ट।
देखिए एट्थ है यहाँ पे, यदि किसी वर्ग यानी कि स्क्वायर की एक भुजा छः सेंटीमीटर है, एक स्क्वायर है, ठीक, उसकी जो भुजा है वो छः सेंटीमीटर, कितनी है, छः सेंटीमीटर है, और उसका क्षेत्रफल आपको बताना, उसका पूरा एरिया आपको बताना है। कैसे कैलकुलेट करेंगे, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। वर्ग का क्षेत्रफल आपको बताना है तो एरिया ऑफ स्क्वायर कितना होता है, साइड स्क्वायर यानी कि भुजा स्क्वायर। भुजा आपको कितनी दी है, छः सेंटीमीटर, तो भुजा बराबर छः सेंटीमीटर, एरिया बराबर भुजा का स्क्वायर, तो भुजा का स्क्वायर वैल्यू पुट कर दीजिए। भुजा आपको पता है छः सेंटीमीटर, तो छः का स्क्वायर यानी कि छत्तीस। साधारण सा आंसर निकल कर आगे आपको ऐसे आयत का क्षेत्रफल पूछेगा, आपको जो है वृत्त का डायमीटर वगैरह पूछेगा। ध्यान रखिएगा, कई सारे प्रश्न बनते हैं, काफ़ी अच्छा टॉपिक, इससे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। बहुत ही हल्के में मत लीजिएगा, क्या पता कैसे क्वेश्चंस अराइज हो जाए आप सभी से। आगे बढ़े नेक्स्ट, पटरी और प्रकार की सहायता से साठ का कोण बनाना। मैंने ये नहीं करवाया है क्योंकि आपको इसको अपने से करना होगा। ये प्रश्न आपके 19 में भी देखने को मिला है, 18 में भी देखने को मिला है, सिर्फ आपको ये डिग्री चेंज रहेगी। तो ये नंबर का क्वेश्चन आएगा तो आपको एक नंबर फ्री का मिल जाएगा। ये एक नंबर और दो नंबर किसी में भी पूछ सकता है। दो नंबर में मेनली पूछा गया है फिलहाल के लिए, मैंने एक नंबर में ही ले लिया है, तो दो नंबर ही आपको आसानी से मिल जाएंगे। मेरा मोटिव यही है कि जो प्रश्न जिसकी भी मैथ दिक्कत में है, नहीं आती है, तो कोई प्रॉब्लम है, नहीं लगाया है, तो जो आसान टॉपिक है कम से कम उसके क्वेश्चंस तो आपको कमांड रहे कि आएगा तो हम कर ले जाएंगे। आगे चले नेक्स्ट। अब देखिए यहाँ पे क्या है, चौबीस बटा सात को दशमलव में बदलना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सिंपल सा है। आपको फ्रैक्शन में दिया है, दशमलव में चेंज करना है, कुछ मत करिए। चौबीस में आप सात से भाग जब कर देंगे तो चार तीन दशमलव चार दो आठ निकल कर आंसर आएगा। बस आंसर एज it is लिख दीजिए और आपको कुछ भी नहीं करना है। समझ में आया? आगे चले नेक्स्ट देखिए फिर क्या है, इलेवेंथ क्वेश्चन दिया है, संख्याओं तेरह उनतालीस दो सौ तिहत्तर का मासा याद करो। आपको एच सी एफ निकालना है। H C F L C M से काफ़ी प्रश्न आता है, ध्यान रखिएगा। आपको तेरह उनतालीस और दो सौ तिहत्तर का मासा निकालना है। तो यहाँ पे अरेंज में दिया हुआ, कभी आपको अगर यही डाटा अरेंज में ना दिया हो, यहाँ पे सबसे पहले आपको दो सौ तिहत्तर लिखा हो, फिर आपका तेरह लिखा हो, फिर उनतालीस लिखा हो, तो पहले आपको अरेंज करना होगा। छोटे से बड़े की तरफ अरेंज करेंगे, गलती मत करिएगा, बेसिक सी बात आपको मैं बता रही हूँ, ठीक है। अब देखिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले तेरह में लेके उनतालीस में भाग देंगे, तो तेरह से आप उनतालीस भाग देंगे तो तीन बार में कट जाएगा, तेरह तिया उनतालीस, तो यहाँ पे क्या बचा तेरह। अब आप इसी तेरह में से दो सौ तिहत्तर में को भाग देंगे, ठीक है। अब तेरह से आप दो सौ तिहत्तर में भाग देंगे पहली बार, तो ये दो बार में जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, सत्ताईस में से छब्बीस जाएगा तो एक बचेगा, तीन उतर जाएगा, तेरह इक्यानवे तेरह कट गया, इसका मासा तेरह निकल कर आया। एच सी एफ यहाँ पे जो बचता है वही इसका एच सी एफ होता है, सिंपल सी बात है। तो आप देख सकते हैं कि मासा यहाँ पे तेरह निकल कर आया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। L C M H C F से काफ़ी प्रश्न बनते हैं,
बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इससे बहुत अच्छे चुनिंदा प्रश्न बनाए जाते हैं बेसिक रूल पे, बेस पे। तो आपको आना चाहिए। किसी को एलसीएम एचसीएफ अगर नहीं निकालना आता है तो बहुत गलत बात है, प्रैक्टिस कर लीजिए वरना बहुत दिक्कत आपको होने वाली है, ठीक है। आगे बढ़ते नेक्स्ट देखते हैं। हमारे यहाँ पर अति लघुत्तरीय प्रश्न खत्म होते हैं। अब बारी है लघुत्तरीय की, जो कि दो नंबर के होते हैं, बारह से लेकर अट्ठारह तक। चलिए क्या है ये आपका 2019 में पूछा गया था। नीचे दिए गए चित्र को देखकर आपको प्रश्न के उत्तर देने। ये आपको एक चित्र दिया रहेगा, ठीक है। ये पूरा एक वृत्त दिया है। यहाँ पे आपको तीन त्रिज्या पूछ रही थी, तो ओ ए के त्रिज्या है, एक ओ सी त्रिज्या और एक ओ बी त्रिज्या है। कोई दिक्कत, त्रिज्या को यानी कि रेडियस पूछ रहा था। तो यहाँ पे आपने सर्किल में कितने आपके त्रिज्याएं बनी थी ये क्लियर हो गया। फिर यहाँ पे दूसरा है तीनों जीवाओं के नाम बताने जो कॉर्ड के, तो एक यहाँ पे ए बी है, एक यहाँ पे बी सी और एक यहाँ पे ए सी है, तो ये भी क्लियर है। तो तीन आपने कॉर्ड भी क्लियर करके बता दिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया है वृत्त के व्यास का नाम, डायमीटर का नाम क्या है, तो ए सी है। ये यहाँ पे ए है, ये सी, ये आधे भाग में डायमीटर। तो ऐसे प्रश्न अगर पूछता है दो नंबर में तो बहुत अच्छा पेपर है, इसको कोई भी नहीं कहेगा गलत है, क्योंकि आराम से आप कर ले जाएंगे, कुछ भी दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब नेक्स्ट चलें, देखिए राम ने रुपए तीन सौ में एक रेडियो खरीदा। राम एक लड़का है, उसने तीन सौ रुपये में एक रेडियो बाजार से खरीदा। वह कितने रुपए में बेचे कि उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। वह रेडियो कितने रुपए में वह सेल करे कि उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हो जाए।
तो चलिए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे सिंपल सी बात में कहा गया है कि रेडियो का जो क्रय मूल्य है यानी कि जो उसका कॉस्ट प्राइस है वो तीन सौ रुपये है। कितना है? तीन सौ रुपये। लाभ कितना हो रहा है? प्रॉफिट बीस परसेंट का। आपको सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य पूछ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ये बात हो रही है कि वह कितने में उसको सेल करे कि उसको बीस परसेंट का लाभ हो जाए। अगर बीस परसेंट उसको प्रॉफिट चाहिए तो वो जो सौ रुपये में का रेडियो था वो उसको मतलब सौ रुपये मान के अगर आप चल रहे हैं तो वो एक सौ बीस में बिकना चाहिए। अगर वो सोचे कि लाओ मैं सौ में बेचूँ तो नहीं, उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो जाहिर सी बात है उसको एक सौ बीस में बेचना होगा, ठीक है। अब कैसे सॉल्व करेंगे ये देखिए, सौ क्रय मूल्य है तो विक्रय मूल्य एक सौ बीस, ठीक है। एक क्रय मूल्य है तो विक्रय मूल्य कैसे होगा, एक सौ बीस बटा सौ। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तीन सौ अगर उसका कॉस्ट प्राइस है तो एक सौ बीस गुणे तीन सौ बटा सौ, ठीक है। Double zero double zero cancel हो जाएगा। आप एक सौ बीस में तीन से जब गुणा करेंगे तो तीन सौ साठ आएगा। कितने में आएगा? तीन सौ साठ आंसर निकल कर आपके सामने आएगा। क्लियर है, समझ में आया, कोई दिक्कत? आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। फिर देखिए क्या है, फोर्टीन क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ठीक है, वह बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जिससे उनचास, फिफ्टी नाइन और एक सौ नौ को भाग देने पर शेष फल क्रमशः एक, तीन और पाँच आए। ठीक है, एक, तीन, पाँच का मतलब है कि जो चीज़ आपको यह नंबर सीरियल में दिया हो उसी सीरियल में आप उसी संख्या का पेयर समझें, यानी कि उनचास के लिए एक है, फिफ्टी नाइन के लिए तीन है, एक सौ नौ के लिए पाँच है। ठीक है, गलती मत करिएगा वरना आपका नंबर जो आएगा रिजल्ट इसका आंसर वो उलट पुलट हो जाएगा। देखिए अब एक बात और कहें, जब यहाँ पे आपको बड़ी से बड़ी संख्या के बारे में पूछे तो उसका मतलब समझ जाएगा कि हमेशा एच सी एफ निकालना है। छोटी से छोटी संख्या बोलेगा तो एल सी एम निकालना है, बड़ी से बड़ी बोलेगा तो हमेशा आपको मासा निकालना है। ठीक है, बहुत सिंपल सी बात बता रही हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। अब कैसे करेंगे ये देखिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, उनचास, फिफ्टी नाइन और एक सौ नौ में बड़ी से बड़ी संख्या से जो भाग देंगे तो क्रमशः आपको एक, तीन, पाँच आएगा। ये आपका शेष बचना चाहिए, शेषफल आपसे यही पूछ रहा है। ठीक है, अब आप सबसे पहले क्या करेंगे, उनचास में एक से भाग, उनचास में एक माइनस करेंगे तो अड़तालीस आएगा। सबसे पहले आपको माइनस करना होगा, फिफ्टी नाइन में तीन माइनस करेंगे तो फिफ्टी सिक्स आएगा, एक सौ नौ में पाँच माइनस करेंगे, एक सौ नौ में पाँच माइनस तो एक सौ चार आएगा। ठीक है, आपको पहले वह संख्या उसमें माइनस करनी होगी जो आपको दिया है। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, फोर्टी एट, फिफ्टी सिक्स, एक सौ चार का एच सी एफ निकालेंगे। क्या निकालेंगे, मासा निकालेंगे। सिंपल है, फोर्टी एट से फिफ्टी सिक्स में करेंगे तो एक बार में जाएगा, यहाँ पे आठ बचेगा, ये छः बार में जाएगा और अड़तालीस कट जाएगा। कितना आया, आठ आया। अब आठ को ही लेके एक सौ चार में करेंगे तो ये एक बार में जाएगा, आठ यहाँ पे आएगा, दो नीचे उतरेगा, ये चार उतरेगा, चौबीस हो जाएगा, तीन बार में जाएगा और ये कट जाएगा। तो मासा कितना निकल के आया यहाँ पे, टोटल आठ। आपसे पूछ रहा था कि किस संख्या से भाग करें बड़ी से बड़ी संख्या कि आपका शेषफल एक, तीन और पाँच बचे। तो अब आप क्या करेंगे, आपको जो ऊपर संख्या दी गई थी फोर्टी नाइन में, फिफ्टी नाइन में और एक सौ नौ में, आप आठ से भाग देंगे तो शेषफल एक, तीन, पाँच आएगा। ठीक है, बात समझ में आए। बहुत सिंपल सा प्रश्न है, इस तरह के बहुत सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। अब आपको अगर ना विश्वास हो तो देखिए रिजल्ट भी यहीं पे देख लीजिए, क्या दिया है फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में आप आठ से भाग करेंगे। अब यहाँ पे आपको मैं आपको प्रूफ भी दिखा दे रही हूँ। देखिए यहाँ पे क्या दिया है, अब आठ में से आप उनचास में भाग करेंगे तो बोला है कि शेषफल एक आएगा, आठ छंग अड़तालीस होता है, करेक्ट। ये चार से चार कैंसिल, नौ में से आठ है, एक जाएगा तो यहाँ आठ जाएगा तो क्या बचेगा, एक ही तो बचेगा। शेषफल क्या बच रहा है, एक बच रहा है। आपसे क्या कहा था कि उनचास के लिए एक बचेगा, फिफ्टी नाइन के लिए तीन बचेगा, एक सौ नौ के लिए पाँच बचेगा। क्लियर हुई बात कि वह संख्या आठ है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, अब ये सिंप्लीफिकेशन का है, बॉडमास के रूल पे चलता है, B O D M A S, ठीक है, ये पता होना चाहिए। बहुत सिंपल है, क्या दिया, अठारह minus bracket minus plus curly bracket sixteen minus eighteen minus five. बहुत सिंपल सा है, पहले हूबहू उतार दीजिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सिंपल क्या है, अठारह है माइनस है फोर्टीन है, इन दोनों को आप माइनस करेंगे, हर पहले छोटा छोटा जो ब्रैकेट है उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब अठारह में आप पाँच माइनस करेंगे तेरह आ जाएगा, करेक्ट। फिर हूबहू लिख दीजिए। फिर आप नीचे आएंगे, सोलह में आप तेरह, ये यहाँ पे ब्रैकेट में एक ब्रैकेट कट गया है तो ये ब्रैकेट यहाँ पे है, इनको सॉल्व करना है। सोलह में आप तेरह को माइनस करेंगे तो यहाँ पे तीन बचेगा, एक ब्रैकेट और यहाँ पे ये लग रहा है, ये यहाँ पे खुल जाएगा। अब अब यहाँ पे देखिए एटीन माइनस फोर्टीन, यहाँ पे प्लस थ्री है, चौदह में आप तीन प्लस करेंगे तो सत्रह आएगा, ब्रैकेट लास्ट बचा हुआ है और अठारह में से आप सत्रह को माइनस करेंगे तो आपका आंसर निकल कर बहुत सिंपल सा एक आएगा। समझ में आया? सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चंस आते हैं, सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस को आप सभी बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, बहुत आसान से हैं। देखिए क्या है सिक्सटीन, देखिए इस तरह के कई सारे प्रश्न आएंगे, बहुत सारे प्रश्न हैं। यूपी बोर्ड की सिक्स सेवन एट लगा लीजिए, प्राइवेट स्कूल की बुक लगा लीजिए, सीरीज़ कर लीजिए, क्वेश्चंस मैं करवा रही हूँ वो कर लीजिए, आपका फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। पुराने पेपर्स जितने सब सॉल्व कर लीजिए। सिक्सटीन क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे है कि किसी कक्षा में तीस बच्चे हैं, तीस बच्चे टोटल है, जिसमें से अस्सी परसेंट बच्चे पास हुए हैं। अब आपसे पूछ रहा है कि बच्चों के जो बच्चे बच्चे उत्तीर्ण हुए उनकी संख्या कितनी है। आपको तो प्रतिशत के रूप में पता ना कि अस्सी परसेंट बच्चे पास हुए हैं और तीस ही बच्चे हैं, तो कितना बच्चे बराबर अस्सी परसेंट हो रहा है आपका, यही सिंपल सा आपसे पूछ रहा है। तो देखिए कक्षा में कितने बच्चे हैं, तीस, कितने बच्चे प्रतिशत के रूप में पास हुए हैं तो अस्सी। अब उत्तीर्ण बच्चों की संख्या कितनी हो रही है तो तीस गुणे अस्सी बटा सौ। सिंपल सा क्या फॉर्मूला लगाएंगे, तीस गुणे अस्सी बटा सौ, ये दो जीरो ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, तीन और आठ का गुणा करेंगे तो चौबीस आपका आंसर निकल कर आएगा। आपसे जो बात पूछी जाए तो उसकी संख्या कितनी है, चौबीस। चौबीस बच्चे पास हुए हैं और छः बच्चे आपके क्या हुए, फेल हो गए। तीस ही बच्चे थे, जब चौबीस पास हुए तो छः ही तो फेल होंगे। तो ये आपका उचित आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्न का क्वेश्चन ज़रूर लगाइएगा। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आपको एक बेसिक सा प्रश्न पूछा है, रुपये पाँच सौ का तीन वर्ष का बारह परसेंट का वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज। आपको यहाँ पे एक साधारण ब्याज का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। आपको पाँच सौ रुपये का तीन वर्ष के लिए बारह परसेंट उसका वार्षिक ब्याज लग रहा है। सिंपल इंटरेस्ट आपको बताना है, सिंपल सा है, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगर फॉर्मूला नहीं पता होगा तो आप गलती कर देंगे। फॉर्मूला क्या होता है पहले वो देखते हैं, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ, ठीक है, P into R into T by hundred. मूलधन कितना है पाँच सौ, दर कितना है बारह परसेंट, समय कितना है तीन वर्ष। अब आपको फॉर्मूला पता है, वैल्यूज़ भी दी गई, सिर्फ पुट कर दीजिए। तो मूलधन कितना है पाँच सौ, दर कितना है बारह, समय कितना है तीन वर्ष बटे सौ, double zero double zero cancel है, पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह में आप बारह से गुणा कर देंगे तो आपका आंसर एक सौ अस्सी रुपये निकल कर आएगा। क्वेश्चन है आज का ये, आज के इस पेपर का, इस मॉडल के पेपर का लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे दशमलव में दिया है, प्रतिशत में चेंज करना है। आपको कभी भी अगर दिया गया हो दशमलव में दिया है और प्रतिशत में चेंज करने को बोल रहा है, सिंपल एक चीज़ याद रखना है कि गुणा होगा किससे, सौ से। आप ज़ीरो दशमलव ज़ीरो एट फाइव में सौ से गुणा करेंगे तो एट पॉइंट फाइव निकल कर आएगा। आपको प्रतिशत दशमलव में पूछ रहा था
तो प्रतिशत बराबर एट पॉइंट फाइव परसेंट। कितना हो गया? एट पॉइंट फाइव परसेंट। ध्यान रखिएगा, दशमलव से प्रतिशत में, प्रतिशत से दशमलव में, दशमलव से भिन्न में, भिन्न से दशमलव में, इन सबको एक एक चीज़ दी गई है, ध्यान रखिए। आपको मोटी चीज़ याद रहेगी तो आप हमेशा क्वेश्चंस को कर ले जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आज की यह क्लास यहीं तक। हमने मॉडल पेपर मैथ का लिया था आज, ठीक है, ये हमारा चौथा पेपर है। हमने अच्छे से क्वेश्चंस को देखा। टोटल अट्ठारह क्वेश्चंस आपके आएंगे, हमने भी अट्ठारह पेपर में किया। अगर अच्छा लगा है, समझ में आया है, कितना नंबर आपको मिला है ये मुझे बताइएगा। और जाते जाते एक कमेंट, एक लाइक, एक शेयर मेरे लिए ज़रूर करते हुए जाइएगा। हम नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and always keep smiling.